Assalamu alaikum everyone and welcome to the next topic of British Constitution. अपने प्रीवियस टॉपिक में हमने British Judiciary पढ़ी थी और British Judiciary की हमने करेक्टरिस्टिक्स पढ़ी थी, rule of law and exemption from the rule of law पढ़ा था। और आज का हमारा टॉपिक है British Judiciary की तंजीम और organisation of British Judiciary system. As you know, British judiciary is one of the most uh, organized uh, judiciary of the world, as well as it, it is the most old uh, organized, organized judiciary system of the world. इसके अदालती तंजीम के दो हिस्से हैं। One is civil courts and the other are criminal courts. Civil courts या दीवानी अदालतों के अंदर एक फ़रीक ताज यानी बादशाह होता है यानी हुकूमत होती है और दूसरा फ़रीक आम तौर पर शहरी होते हैं और फ़ौजदारी अदालतों के अंदर कत्ल, चोरी, डकैती वगैरह जैसे मुकदमात आते हैं। दूसरी कोर्ट्स दीवानी अदालतें या सिविल कोर्ट्स हैं जिसमें एक जिसमें दोनों शहरी आपस में उनके दरमियान फ़रीकैन दोनों शहरी होते हैं, उनके दरमियान मुकदमा होता है या फिर एक फ़रीक रियासत भी हो सकती है और दूसरा शहरी भी। और दीवानी अदालतों के अंदर वरासत, जायदाद, तलाक, शादी इस तरह के मामलात तय किए जाते हैं। अदालतें सिर्फ ऐसे मुकदमात की समाअत करती हैं जो उनके पास किसी शहरी या हुकूमत की तरफ से लाए जाते हैं। अदालत अपने तौर पर किसी मामले में मुदाखलत नहीं करती जब तक कि कोई फ़रीक इसकी तरफ से मुकदमा दायर नहीं करता। British Judiciary की जो ऑर्गेनाइजेशन है वो हम दो तरह से पढ़ते हैं, फ़ौजदारी अदालतें और दीवानी अदालतें। फ़ौजदारी अदालतें मज़ीद आगे जस्टिस ऑफ पीस, समाही अदालतें और गश्ती अदालतों और अपील की अदालतों में तकसीम होती हैं, जबकि दीवानी अदालतें काउंटी अदालत, हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस और कोर्ट ऑफ अपील में आगे तकसीम होती हैं। दीवानी अदालतें या सिविल कोर्ट्स यानी ऐसी अदालतें जो आम तौर पर शहरियों के, जिनमें फ़रीकैन आम तौर पर शहरी होते हैं और शहरियों के मुकदमात लेती हैं, जो फ़रासत, जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त, लेन देन जैसे मामलात को डील करती हैं।
दीवानी अदालतों में पहली अदालतें जो किस्म है वो है काउंटी अदालत। काउंटी बेसिकली British सिस्टम के अंदर एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है। जिस तरह से हमारे यहाँ टाउन, म्यूनसिपैलिटीज़, ज़िले वगैरह होते हैं, ऐसे ही वहाँ पर काउंटीज़ एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं और हर काउंटी के अंदर अदालतें कायम हैं। ज़्यादातर जो दीवानी मुकदमात हैं वो काउंटी अदालतों से शुरू होते हैं और इंग्लैंड और वेल्स में तकरीबन 500 के लगभग काउंटी अदालतें कायम हैं और इन काउंटी अदालतों को साठ सर्किट्स में तकसीम किया गया। सर्किट्स यानी एक के साथ दूसरा हिस्सा जुड़ा हुआ है और हर सर्किट के लिए एक जज अलहदा से मुकर्रर है और जज के लिए ज़रूरी होता है, उसकी अहलियत का मेयार ये है कि वो आठ साल तक वकालत का तजुर्बा रखता हो। और ये सब जो वहाँ का पहले चीफ पहले ये तमाम जजेस लॉर्ड चांसलर के हुक्म से मुकर्रर किए जाते थे और अब ये चीफ जस्टिस ऑफ इंग्लैंड के हुक्म से मुकर्रर किए जाते हैं। एक सर्किट में जितनी भी काउंटी अदालतें होती हैं वहाँ पर जो जज काम करता है वो फिर एक से दूसरी अदालत के चक्कर लगाता रहता है, यानी और एक अदालत में एक माह में कम अज़ कम एक बार ज़रूर जाता है। और ये आम तौर पर मामूली नौइयत की यानी 400 पाउंड तक के मुकदमात की समाअत करती हैं। उसके बाद आती है इंसाफ की आला अदालत, जिसको हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस कहते हैं, जो दीवानी अदालत की दूसरी किस्म है, यानी कि दीवानी अदालत में की तंजीम में दूसरी हमें नज़र आती है। काउंटी अदालत में बुनियादी मुकदमात हैं, फिर उसके बाद इंसाफ की आला अदालत आती है। ये दीवानी मुकदमात की ये समाअत के लिए एक अहम अदालत है और ये उस क्योंकि काउंटी अदालतें 400 पाउंड की नौइयत की मुकदमात सुन सकती हैं, तो ये उससे 400 पाउंड से जो ज़्यादा मालियत के मुकदमात हैं उनकी समाअत ये इंसाफ की आला अदालत यानी हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस करती है। ये आगे मज़ीद तीन डिवीज़न्स पर मुश्तमिल है, शाही डिवीज़न्स पर, चांसलरी डिवीज़न्स पर और उसके बाद डिवोर्स एंड नेवल डिवीज़न्स पर, तलाक, वसीयत और बहरिया डिवीज़न पर। यानी इंसाफ की आला अदालत मज़ीद आगे फिर इसके तीन डिवीज़न्स बनते हैं। जो शाही डिवीज़न है ये बीस जजेस पर मुश्तमिल होता है और उसमें लॉर्ड चीफ जस्टिस शामिल होता है और ये हिसाबात, टैक्स, तिजारत वगैरह के मुतल्लिक उठने वाले जो तनाज़ात हैं उनकी समाअत करती है। उसके बाद चांसलरी डिवीज़न आता है, ये लॉर्ड चांसलर समेत आठ जजेस पर मुश्तमिल होता है। अब ये लॉर्ड चांसलर नहीं होगा बल्कि ये चांसलरी जो डिवीज़न है ये अब चीफ जस्टिस ऑफ इंग्लैंड और उस समेत आठ जजेस पर मुश्तमिल होता है और ये डिवीज़न जागीरों, दिवालिया और लिमिटेड कंपनियों के मुतल्लिक मुकदमात की समाअत करता है। यानी शाही डिवीज़न थोड़े लोअर लेवल के और चांसलरी डिवीज़न थोड़े हायर लेवल के, जो British कंपनीज़ हैं, लिमिटेड कंपनीज़ हैं, उनके उनसे रिलेटेड मुकदमात की समाअत करता है।
नाबालिग और पागल अफराद की जायदाद का इंतज़ाम भी चांसलरी डिवीज़न के पास होता है और इसके ज़िम्मे भी चार सौ पाउंड या उससे ज़्यादा मालियत के मुकदमात आते हैं। उसके बाद तलाक वसीयत या बहरिया डिवीज़न है। इस डिवीज़न के पास निकाह, तलाक, ख़ानदानी झगड़े, जायदाद की तकसीम और वसीयतों के मुकदमात आते हैं और समंदर में पेश आने वाले वाक़यात के बारे में भी तमाम मुकदमात इस डिवीज़न में आते हैं। इसीलिए इसके अंदर इसको बहरिया डिवीज़न भी कहते हैं, क्योंकि इंग्लैंड तीन अतराफ़ से समंदर से घिरा हुआ मुल्क है। तो जहाज़ों के ज़रिए तिजारत और महसूलात वगैरह के मसाइल भी यही डिवीज़न डील करता है। उसके बाद जो तीसरी अदालत आती है, कोर्ट ऑफ अपील यानी अपील की अदालत। ये दीवानी अदालत की तीसरी इसकी आप कहते हैं ऑर्गेनाइजेशन में ये आती है। अपील की अदालत अदालत इंसाफ से ज़रा बुलंद दर्जा रखती है और इसके अंदर भी हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस और अपील की अदालत के भी दो ही हिस्से हैं और दोनों हिस्से मिलते हैं तो अदालत आलिया बनती है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इसको जुडिकेचर कहते हैं जब ये दोनों हिस्से मिल कर काम करते हैं। हाई कोर्ट के तीनों डिवीज़न जो ऊपर यानी इंसाफ की जो आला तरीन अदालत है, इसके तीनों डिवीज़न के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ अपील इसके वो कोर्ट के अंदर की जाती है। ये अपील की अदालत दीवानी अदालतों की जो बुनियादी अदालतें हैं, यानी काउंटी अदालत और इंसाफ की अदालत और उसकी तीनों किस्मों की जो अदालतें हैं, जो डिवीज़न्स हैं, उनके ख़िलाफ़ मुकदमात की समाअत करती है और उनके ख़िलाफ़ अपील सुनती है। और इसमें आम जो आठ जजेस हैं उसके अलावा एक बरतर जज, मास्टर ऑफ़ the role जिसे कहते हैं, वो भी होता है। आम तौर पर ये जो इस जज का इस अदालत का जो सदर के फ़राइज़ लॉर्ड चांसलर के ज़िम्मे होते हैं, यानी चीफ़ जस्टिस ऑफ इंग्लैंड के, लेकिन वो अपनी मसरूफियात की वजह से ये फ़राइज़ सर अंजाम नहीं देता, तो ये इस अदालत की सदारत के फ़राइज़ master of the role sir अंजाम देता है। उसके बाद आता है House of Lords. House of Lords बरतानिया की जो अदालती निज़ाम है उसकी सबसे बड़ी दीवानी अदालत थी, लेकिन और ये दारुल दारुल उमरा थी। दारुल उमरा पहले एक अदालत के तौर पर भी काम करती थी और पार्लियामेंट के ऐवान बाला के तौर पर भी, और यही वहाँ पर आखिरी कोर्ट ऑफ अपील भी थी। और इसके पास बहुत अहम नौइयत के मुकदमात, जिस तरह से किसी भी आम मुल्क के अंदर सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपील के मुकदमात आते हैं तो इसके पास भी आते थे। और दारुल उमरा का सरबराह लॉर्ड चांसलर था, उसके अलावा नौ जजेस और भी शामिल थे। और जब ये दारुल उमरा बतौर अदालत बैठता था तो उसके तो ये नौ अफराद पर मुश्तमिल अफराद काम करते थे और बाकी जो नौ अफराद जो दारुल उमरा में से भी लिए जा ले से ही लिए जाते थे वो माहिर कानून होते थे। और जब ये बतौर अदालत काम करता था तो ये सिर्फ नौ अफराद काम करते थे। लेकिन अब दारुल उमरा की जो अदालत आलिया की हैसियत है 2005 से ये ख़त्म कर दी गई है और अब बरतानिया के अंदर भी सुप्रीम कोर्ट कायम है और सुप्रीम कोर्ट ही वहाँ पर आला जो अपील के केसेस हैं वो सुनती है।
उसके बाद आती है प्रीवी काउंसिल की आला अदालती कमेटी। प्रीवी काउंसिल की आला अदालती कमेटी इंग्लिस्तान के जो शहरी हैं उनकी तरफ से दायर होने वाले मुकदमात भी सुनती थी, लेकिन इसका असल इख्तियार इख्तियार जो था वो बरतानवी नौआबादियात से रिलेटेड था। यानी ये जो बरतानवी कॉलोनीज़ थी, जिस तरह के सब कॉन्टिनेंट भी पहले बरतानिया की एक कॉलोनी थी, तो ये उनसे रिलेटेड मुकदमात थी, उनका ये फ़ैसला करती थी। लेकिन जब से नाइनटीन और ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर बरतानिया ने अपनी नौआबादियात को आज़ाद किया है और अब बरतानिया के पास कोई एक भी नौआबादी हासिल नहीं है, तो प्रीवी काउंसिल के ये इख्तियार तकरीबन ख़त्म होकर रह गए हैं। अब सिर्फ न्यूजीलैंड एक ऐसा मुल्क है जहाँ के अवाम को, क्योंकि न्यूजीलैंड भी पहले बरतानिया की नौआबादी रह चुका है, अब वो एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क है, लेकिन उन्होंने बरतानिया लेकिन बरतानिया के जो प्रीवी काउंसिल है वहाँ तक न्यूजीलैंड के अवाम की अभी तक रसाई है, वो वहाँ पर अपील के केसेस लेके जा सकते हैं। तो ये तो थी तंजीम बरतानवी अदलिया की जो कि दीवानी अदालतें हैं उनकी। अब हमने जो पढ़नी है वो है फ़ौजदारी अदालतों की तंजीम। फ़ौजदारी अदालतें यानी वो अदालतें जो कत्ल, चोरी, डकैती वगैरह के मुकदमात को डील करती हैं, जिसमें एक फ़रीक ताजदार यानी बादशाह होता है। फ़ौजदारी अदालतों में सबसे पहली जो अदालतें आती हैं वो हैं अमन के जज, जस्टिस ऑफ पीस। ये नाम से ही ज़ाहिर है आपको इससे पहली चीज़ें समझ लेनी चाहिए कि ये सबसे छोटी फ़ौजदारी अदालत है, लेकिन यहाँ पर जो जजेस हैं उनका काम पैसिफाई करना लोगों को छोटे मोटे जो झगड़े होते हैं, क्योंकि वो भी फ़ौजदारी अदालतों के ज़िम्मे में आते हैं, तो ये जो बड़ी अदालतें हैं उनके बर्डन को कम करने के लिए ये अदालतें कायम की गई थी। और जो अमन के जजेस हैं ये ऑनररी बेसिस पे काम करते हैं, एजाज़ी तौर पर इनको कोई तनख्वाह नहीं दी जाती। और ये हर काउंटी के जो जितने भी डिवीज़न्स हैं उसके अंदर ये जजेस मुकर्रर होते हैं और ये आम नौइयत के जो मुकदमात हैं, लड़ाई झगड़े हैं, उनके बारे में फ़ैसला दे सकते हैं। चौदह दिन की ये कैद दे कैद की सज़ा दे सकते हैं। उसके अलावा पाँच पाउंड तक जुर्माने भी कर सकते हैं। और ये बिल्कुल मामूली नौइयत के मुकदमात सुनते हैं। ये सिर्फ इसलिए किया जाता है कि जो बिल्कुल मकामी नौइयत के छोटे मोटे लड़ाई झगड़े हैं उनको वहीं पर हल कर दिया जाए। उसके बाद आते हैं तनख्वाहदार मजिस्ट्रेट। ये मजिस्ट्रेट छोटी आबादी वाले कस्बों में तो जिस तरह से ये कायम होते हैं अमन के जजेस, इस तरह बड़े कस्बों और शहरों में बाकायदा तनख्वाहदार मजिस्ट्रेट कायम किए जाते हैं। और मजिस्ट्रेट कम अज़ बनने के लिए ज़रूरी है कि कम अज़ कम वो सात साल तक बैरिस्ट्री करते रहे हों। उनको भी जो सुप्रीम कोर्ट का चीफ़ जस्टिस है उसके हुक्म से तैनात किया जाता है। मजिस्ट्रेट तकरीबन तीन माह तक सज़ा देने का इख्तियार रखते हैं। इसके अलावा इनको मजिस्ट्रेट समरी अदालत भी कायम करते हैं और जितने भी अहम नौइयत के मुकदमात होते हैं वो मजिस्ट्रेट्स के पास नहीं आते बल्कि बड़ी अदालतों के पास ही जाते हैं। ये छोटे मोटे मुकदमात सुन सकते हैं, जैसे कि रात के वक्त कोई बग़ैर लाइट की के गाड़ी चला रहा हो या।
ओवर डोज ड्रिंक वगैरह कर कर कोई गाड़ियाँ जो है चलाते हैं, सिग्नल्स तोड़ने पर छोटे मोटे मुकदमात जो होते हैं, उस तरह के ये मुकदमात लेते हैं। और या आप कह सकते हैं कि थोड़े झगड़े जो बिल्कुल मामूली नौइयत के हों, जो चोरी डकैती की आम मामूली छोटी कार्रवाइयाँ, वो ये ले सकते हैं। उसके बाद आती हैं क्राउन कोर्ट्स। क्राउन कोर्ट्स को सहमाही अदालतें भी पुकारा जाता है क्योंकि इनका इजलास साल में चार बार मुनक़िद होता है। हर तीन माह बाद यानी सह माह तीन माह बाद इनका अपना इजलास मुकर्रर करती हैं। और ये कोर्ट्स 1971 में बनाई गई थी और आज तक ये कायम है। इनकी इस अदालत की सरबराही में एक रिटायर्ड जज होता है और उसके हमरा काउंटी के तमाम जो जस्टिस ऑफ़ पीस अमन के जो जजेस होते हैं वो इसके अंदर भी शामिल होते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जो दर्जन एज़ाज़ी जजेस होते हैं वो इसके अंदर शामिल होते हैं। क्राउन अदालतों को इब्तदाई और अपील के अख्तियार हासिल होते हैं, यानी ये इब्तदाई नौइयत के मुकदमात भी सुनती हैं और उसके अलावा अपील भी। अपील कौन सी होगी? जो तनख्वाहदार मजिस्ट्रेट, जो पेड मजिस्ट्रेट्स के पास केसेस आते हैं, उनके ख़िलाफ़ अपील के केसेस सुन सकती हैं। इनके पास जो आते हैं मुकदमात, वो चोरी, डाका ज़नी, राहज़नी, नकब ज़नी और मुजरिमाना जितनी भी मुकदमात हैं, वो इनके पास आते हैं। सहमाही अदालत के पास एक क्लर्क और एक रिकॉर्ड कीपर भी होता है। उसके बाद आती हैं मोबाइल कोर्ट्स या गश्ती अदालतें, यानी जो एक जगह से दूसरी जगह गश्त करती रहती हैं। ये अदालत एक आला जज की सरबराही में तरतीब हो पाती है और इस आला जज का ताल्लुक अदालत, आला अदालत इंसाफ के शाही बेंच से भी होता है। इस जज की मदद के लिए चंद अरकान पर मुश्तमिल एक जूरी भी बनी हुई होती है। और इस अदालत की ख़ासियत ये है कि ये मुख्तलिफ़ इलाकों का ख़ुद दौरा करती हैं और हर जगह जहाँ जज अदालत का इजलास बुलाता है, मकामी अफराद में से जूरी के अफराद भी चुन लेता है। और ये किसी जगह एक मुस्तकिल अदालत नहीं है, बल्कि ये मुख्तलिफ़ इलाकों में गश्त करती रहती हैं और वहाँ के मुकदमात सुनती रहती हैं। सिर्फ़ लंदन एक ऐसा शहर है जहाँ पर गश्ती अदालत की बजाय एक मुस्तकिल अदालत कायम है और उसके इख्तियारात गश्ती अदालत से मिलते जुलते हैं। ऐसा इसलिए किया गया है कि लंदन वहाँ का सेंट्रल फेडरल भी है और वहाँ का वफाकी दारुल हुकूमत होने की वजह से वहाँ पर गश्ती अदालत भी एक मुस्तकिल अदालत की हैसियत से काम करती है। ये अदालत बहुत बाइख्तियार होती है और उसको ज़्यादा से ज़्यादा उम्र कैद तक की सज़ा देने का इख्तियार हासिल होता है और ये भी कत्ल, चोरी, डकैती के अलावा कत्ल वगैरह के मुकदमात और संगीन जो कानूनी खिलाफ वर्जी है उसके मुकदमात सुनने का इख्तियार रखती है। उसके अलावा लंदन में इंग्लैंड में एक और जो कोर्ट्स कायम है, जो क्रिमिनल कोर्ट्स की एक और किस्म है, वो है courts for under age criminals, यानी नौ उम्र मुजरिमों के लिए अदालतें, ऐसी अदालतें जो अठारह साल से छोटे बच्चों की से अगर कोई किसी किस्म की कोई जुर्म हो जाए तो उनके लिए अलग से कोर्ट्स बनाई जाती हैं। ये तीन जजेस पर मुश्तमिल होती हैं और ये हर काउंटी की तरफ से बनाए जाते हैं। और इसमें आम तौर पर जो जो भी बच्चे को जुर्म करते हैं, उनके जुर्म की नौइयत और उस मुजरिम की नफ्सियाती कैफ़ियत को देखा जाता है, क्योंकि अठारह साल से पहले बच्चे बहुत इमेच्योर होते हैं कि वो कोई जुर्म कर सकें। तो ज़रूर उसके पीछे कोई ना कोई साइकोलॉजिकल रीज़न भी हो सकता है और कोई इकोनॉमिक डिप्रेशन भी, कोई ऐसी इकोनॉमिक सिचुएशन जिसमें वो कोई जुर्म करने पर मजबूर हो। तो ऐसी सूरत में उनकी पूरी एक उनकी हिस्ट्री ली जाती है और उसके बाद एक पूरी तहकीक करके फिर एक रिपोर्ट पेश की जाती है और रिपोर्ट पेश करने के बाद ये सिफारिश की जाती है कि आया ये मुकदमा चलाए जाने के काबिल है भी या नहीं। उसके बाद जो नेक्स्ट आती हैं वो है फ़ौजदारी मुकदमात की अपील की अदालत। तो फ़ौजदारी मुकदमात की जो अपील की अदालत है, ये गश्ती जो अदालतें हैं, यानी मोबाइल कोर्ट्स और जो सहमाही कोर्ट्स थी, क्राउन कोर्ट्स थी, उनके ख़िलाफ़ ये अपील सुन सकती है। और इन जजेस का तो ताल्लुक भी हाई कोर्ट के शाही बेंच से होता है और ये ऐसे मुकदमात की समाअत भी कर सकती हैं जिनमें कोई कानूनी नुक्ता वाज़ेह ना हो और निचली अदालतें सही फ़ैसला ना कर सकी हों। और जो फ़ौजदारी मुकदमात के ज़्यादातर फ़ैसले उनके ख़िलाफ़ अपील यही सुनती हैं, इनके फ़ैसलों के ख़िलाफ़ अपील नहीं की जा सकती। इसके अलावा अपील की अदालत किसी सज़ा को, किसी जो निचली अदालत है उसकी सज़ा को कम भी कर सकती है या सिरे से ख़त्म भी कर सकती है। उसके बाद आती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंग्लिस्तान। ये वही अदालत है जो कि हाउस ऑफ लॉर्ड की दारुल उमरा की जो सबसे बड़ी अदालत थी उसके पैरेलल कायम की गई है। ये दारुल उमरा का ये इख्तियार यानी वहाँ की सबसे बड़ी अदालत का इख्तियार 2005 से ले लिया गया और 2005 में जो आइनी इस्लाहात नाफिज़ की गई उसके बाद से इंग्लैंड के अंदर नई सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंग्लैंड कायम की गई है। इस, इससे पहले बरतानिया में जो लॉर्ड चांसलर था वही बरतानवी अदलिया का सबसे बड़ा सरबराह समझा जाता था। अब उसको ख़त्म कर दिया गया है और उसकी जगह लॉर्ड चीफ जस्टिस ऑफ बरतानिया ने ले ली है। और अब जो बरतानवी अदलिया है उसके सरबराह लॉर्ड चीफ जस्टिस हैं और यही सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंग्लैंड बरतानिया की सबसे बड़ी अदालत है जो जिसके पास वो तमाम इख्तियारात हासिल हैं जो पहले दारुल उमरा के पास थे और जो किसी भी मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के पास इख्तियारात होते हैं, वो अपने से निचली तमाम तर जो छोटी अदालतें हैं उनके तमाम मुकदमात की अपील के केसेस लेती हैं। उसके अलावा बरतानिया के अंदर कुछ ख़ुसूसी अदालतें भी कायम की गई हैं और ये ख़ुसूसी अदालतें मजहबी अदालतें भी हैं, कुछ फ़ौजी अदालतें हैं और कुछ क्रोनर्स अदालतें हैं। मजहबी जो अदालतें हैं ये बुनियादी तौर पर जितनी आर्च बिशप्स वगैरह हैं उनके अंडर काम करती हैं और उनकी उनकी निगरानी में काम करती हैं और इनकी ज़िम्मेदारी प्रिवी काउंसिल पर भी डाली गई है और ये मजहबी नौइयत के आप कह सकते हैं मुकदमात की समाअत करती हैं।
चर्चेज़ की निगहदाश्त, उनकी जो भी आमदन होती है या उनके ऊपर अखराजात वगैरह से रिलेटेड। उसके अलावा फ़ौजी अदालतें हैं जो दिफ़ा, दिफ़ाई अफ़वाज के मुलाजमीन हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई आम अदालतों की बजाय फ़ौजी अदालतों में की जाती हैं और फ़ौजी अदालतें उनका कोर्ट मार्शल करती हैं। ऐसा तकरीबन हर मुल्क में ही है कि फ़ौजी जो हैं उनके लिए अलग से अदालतें कायम हैं। इसी तरह बरतानिया के अंदर भी कायम है और फ़ौज के लिए अलग से जो मार्शल लॉ है वो कोर्ट मार्शल लॉ उनके लिए अलग से बनाया जाता है और फिर उनका कोर्ट मार्शल किया जाता है। और अगर किस अगर किसी फ़ौजी के किसी मुकदमे का ताल्लुक़ आम शहरियों से हो तो फिर वो अपील के लिए जो चीफ़ जो कि बरतानिया की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ़ इंग्लैंड है, उसके पास आ सकता है। आम हालात में जो फ़ौजी अदालतें हैं, उनके ख़िलाफ़ अपील के केसेस कहीं पर भी अपील नहीं की जा सकती। उसके बाद आती हैं क्रोनर्स अदालतें। ये अदालत अब किसी भी आबादी में मकामी तौर पर काम करने वाले बैरिस्टर, सोलिसिटर्स या डॉक्टर्स पर मुश्तमिल होती है और ये आमतौर पर जो लोकल लेवल का कोई भी ऐसी किसी सिटीज़न की सडन डेथ के बारे में रिपोर्टिंग करती है या केस लेती है कि अगर किसी शख्स को अचानक से किसी की डेथ हुई हो और और पुलिस और जो आम शहरी हैं उनको इतला मिले और वो पुलिस को इतला दें और ऐसा लगे कि उस शख्स को गैर मामूली हालात में या बहुत अचानक उसकी डेथ हुई तो ऐसा लगा कि उसके ऊपर कोई तशद्दुद किया गया है या किसी गैर फ़ितरी तरीके से उसकी डेथ हुई है तो ऐसे में जो माहिरीन हैं उनके ये मुकदमा सौंप दिया जाता है और वो ख़ुद से इन हालात की तहकीक करते हैं और जाए वकूआ की और जो भी डेड बॉडी होती है उसकी पोस्टमार्टम वगैरह करके फिर रिपोर्ट तैयार करते हैं और उसके बाद कत्ल की नौइयत, तरीके और तअय्युन करके फिर बरतर अदालत का काम को आसान करते हैं। तो बेसिकली क्रोनर्स अदालत जो है ये एक बुनियादी तौर पर एक तहकीकाती अदालत है, जिसमें कम अज़ कम फाइव ईयर एक्सपीरियंस रखने वाले वकला और डॉक्टर्स को शामिल किया जाता है, जो कि मुकामी नौइयत के किसी भी किस्म के के अनसडन डेथ या कत्ल वगैरह की तहकीकात कर सकती हैं। उसके बाद नेक्स्ट आती हैं इंतज़ामी कानून और इंतज़ामी अदालतें। ऑलरेडी आप पढ़ चुके हैं कि बरतानिया के अंदर कोई इंतज़ामी कानून या इंतज़ामी अदालतों का सिस्टम नहीं है, जैसे कि यूरोपियन अक्सर कंट्रीज़ में और ख़ास तौर पर फ़्रांस के अंदर अदलिया का निज़ाम इस तरह से कायम है कि वहाँ पर आम जो शहरी हैं उनके लिए अलग कानून है और सरकारी मुलाजमीन के लिए अलग है और इसी तरह वहाँ पर अदालती निज़ाम भी अलग है। आम लोगों के लिए अलग कानून है, आम लोग अलग अदालतों में जाते हैं और सरकारी मुलाजमीन अलग अदालतों में जाते हैं। लेकिन पिछले फिफ्टी इयर्स में कुछ ऐसी प्रेसिडेंट्स हमारे सामने आती हैं, ऐसी मिसालें आती हैं जिसमें बरतानिया के अंदर भी ये निज़ाम नज़र आता है कि कुछ इंतज़ामी मामलात के लिए ऐसे ट्रिब्यूनल्स बनाए गए, ख़ुसूसी अदालतें बनाई गई जो सिर्फ़ इंतज़ामिया के से रिलेटेड अफराद के मुकदमात की समाअत करती थी। तो इस तरह बरतानी अवाम का ये।
दावा हमें सही नज़र नहीं आता जो वो कहते हैं कि वहाँ पर रूल ऑफ़ लॉ है या कोई एडमिनिस्ट्रेटिव कानून या एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स या स्पेशल अदालतें अलग से कायम नहीं हैं। इसकी मिसाल ऐसी ये भी है कि बरतानिया में जब बहुत सी जो सनअतें थीं उनको नेशनलाइज़ कर लिया गया, बहुत सी कॉरपोरेशंस कायम हुई और सनअतों को कौमिया लिया गया तो इंतज़ामी ट्रिब्यूनल बढ़ाने का रुझान ज़्यादा हो गया, क्योंकि अब ऐसे मुकदमात आ सकते थे जिनका ताल्लुक ज़मीन, जायदाद, कारकुनों के अलाउंसेस, फैमिली अलाउंसेस, ट्रांसपोर्ट वगैरह से था। तो इस तरह के मुकदमात जो कि किसी कारपोरेशन से रिलेटेड अफराद से ताल्लुक़ रखते थे, उनको हल करने के लिए स्पेशल ट्रिब्यूनल्स बनाए गए। तो इस तरह के हमें बरतानिया के निज़ाम में भी बहुत सारे प्रेसिडेंट्स नज़र आते हैं। तो हम ओवरऑल ये नहीं कह सकते कि बरतानिया के निज़ाम में कोई ओपनली इंतज़ामी कानून और इंतज़ामी अदालतें मौजूद हैं, लेकिन क्योंकि बरतानिया एक इंडस्ट्रियलिस्ट कंट्री है तो और तो वहाँ की जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं और बड़ी बड़ी कारपोरेशंस हैं, उनके जो मुलाजमीन हैं उनके लिए अलग से ट्रिब्यूनल्स बनाने का एक रुझान है जो बरतानिया में एक रिवायत पकड़ता जा रहा है। और हो सकता है कि आइंदा आने वाले सालों में हमें बरतानिया के अंदर भी एक इंतज़ामी कानून अलग शक्ल में नज़र आए। यहाँ पर बरतानिया की जो अदलिया है उसका पूरा निज़ाम का टॉपिक कंप्लीट होता है।